आग्रा में सिलाप रश्यासन ने सभी 690 ग्राम पंचायतों में कोरूना का सर्वेपूरा पुरा पुरू है इसके अलावा अगर गाउं में कोई भी मरेज सीरियस है तो उसे ततकाल अस्पताल भेजा जा रहा है सुल्तानपुर में ऑक्सेजन संकट दूर करने को लेकर शुरू हुई पहल अब रंग लाने लगी है करीब 10 दिन के भीतर सुल्तानपुर में विधायक निधी से ऑक्सेजन प्लांट लगकर तयार हो गया है शुरू आती इस तर पर यहां खरीब 10 बेट्स पर मरीजों को निर्बाद ऑक्सेजन की आपूर्ती होने लगेगी कादीपूर के भाजपा विधायक ने बीटे 24 एक्दिल को सीडियो सुल्तानपुर को पत्र लिखकर कादीपूर समुदाइक स्वास्ते केंदर में ऑक्सेजन प्लांट लगवाने की बात कही थी इसी को लेकर 45 LPM का ऑक्सेजन प्लांट लगवाने के लिए ओर्डर दिया गया और बीटे दो मई से काम शुरू हुआ और आज ये प्लांट कादिपूर सामुदाइक स्वास केंदर में बनकर तैयार हो गया मानने उधायक झी खादिपूर के विधायक निर्दी से लगा आढ़ा है और जिस कम्पने न हम्पाइब ही एक परणके इस प्लांट मखाया गया है और काफी रिक़ूर्ड समय में हुआ जहां तक मुझे पता है ये विधायक निर्दी से पहला प्लांट दख पाया है देश में जहां ऑक्सिजन के खिलत सामने आ रहे हैं, वहां पर कुछ लोग ऑक्सिजन के खिलत खत्म करने के लिए देव दूद बन कर भी सामने आ रहे हैं बीचेपी के एक नेथा ने निजी तोर पर शावस्ति के L2 हॉस्पिटल में ऑक्सिजन प्लांट लगाने का काम शुरू किया है, जिसका काम टेजी से चल रहा है प्रदानमंत्री नरेंद्र मूदि के प्रमुक सचिप, निपरेंद्र मिश्रा के बेठे और पूर्मांचल विकास बूट के सलाहकार साकेत मिश्रा ने अपनी निजी फंड से शावस्ति में ऑक्सिजन प्लांट का शुभारम किया, जल्द ही शावस्ति में ऑक्सिजन सप् कोरोना संकट की वज़े से उत्तर प्रदेश में एक के बाद एक लगातार परिक्षाएं टलने का सिलसिला जारी है और अब कोरोना संकट को देखते हुए यूपी लोग से वायों की परिक्षाएं भी स्थागित कर दी गई है यूपी पीएसी दोजार एकिस की प्रारामिक परिक्षाएं कोरोना संकट को देखते हुए टाल दी गई है इस बार करीब साथ लाग से ज़ादा भीक्षियों ने यूपी लोग से वायों की परिक्षाओं के लिए आविदन किया था और 13 जून को प्रदेश के कई जिलों में इस परिक्षा का एउजन किया जाना था लेकिन कोरोना संकट की वज़े से अब ये परिक्षाएं नहीं हुए कुर्णा संकट की बीच मुश्किल में फसे मरीजों से अवैद वसूले के मामले लगातर सामया परिल्ली में पुलिस ने अम्बूलेंस का मनमाना किराय वसूल करने के आरूप में एक अम्बूलेंस ड्राइवर, अम्बूलेंस के मालिक और एक आईसियू टेक्नीशन को गरफदार किया है और इन सभी पर एक मरीज के परिजन से अस्पतल पहुँचाने के लिए 15,000 रुपए वसूल में कारूप है मरीज के परिजन ने जब इस बात की शिकायत पुलिस से की तो कारवाई करते हुए पुलिस ने तीनों को गिरफदार करके जेल भीज दिया है आपको बताते हैं कि पहले एंबुलेंस के लिए गाइडलाइन्स जारी कर देगे हैं राज्य सरकार के तरफ से लेकिन उसके बाद भी ये मनमानी वसूली चल गए है उनकी सूचना पर अनकुतवाली में 420 IPC वो हमारी अधियम में तीनों के फुर्द मुकदमा पंजिकरित किया गया है ग्रिटरनॉडा में दवाओं की काला बाजारे के बाद अब प्लाजमा की काला बाजारे का मामला सामने आया है ग्रिटरनॉडा पुलिस ने आज एक अस्पताल के बाहर से प्लाजमा बेचने वाले दो शक्स को गिरफतार किया है सुआट टीम को खबर मिली थी कि बीटा टू थाना शेतर में कुछ लोग 35,000 रुपे में कोविड मरीज को प्लाजमा बेचने जा रहे हैं जिसके बाद कारवाई करते हुए सुआट टीम में दो लोगों को गिरफतार किया इनके पास से प्लाजमा का एक यूनिट, एक कार और एक मुबाइल बरामक किया गया है शाजापुर में मेडिकल स्टोर से 60 गांड कर डॉक्टर कोरुना खाल में कमाई में जुटे हुए एक मरीज के परिजन के मुदाबिक, 15 दिन से 7,000 की जो दवाईयां डॉक्टर के बताएं मेडिकल स्टोर से खरीद रहे थे उस दवाई के असल खियमत दूसरे मेडिकल स्टोर में सिर्फ 1100 रुपे निकले मामला संग्यान में आने के बाद, बेम ने जाच कराने के बाद रिपोर्ट दर्स करने के लिड़ेश पुलिस को दिये बीडित की तेहरीर पर डॉक्टर समित तीन लुगों पर रिपोर्ट दस करने गए है प्रतापगड में स्वास्त विभाग का हाल बेहाल है, पूरे जिले में संदिक मौतों का सिलसला भी जारी है जिला अस्पताल में शवों को ले जाने के लिए केवल दो वाहन है और जिस वज़े से अस्पताल में मौत के बाद इंतिजार करना पड़ रहा है तो कब इस्पायर हुए? कितनी दिन ले? अभी मतलब यह गांट अब तो डाक्टर को बोले थे एंबुलेंस के लिए? आप बोले थे बोल रहे हैं कि दो घंटे ठाई गंटे बाद में लिए लिए सव वाहन को बढ़ाने के लिए वो चस्तर पर अनौज किया गया लेकिन सव वाहन उप्रब नहीं हो पाया और जिले में कोई सव वाहन है भी नहीं किसी और विभाग में या नगर पाल्टा में कि वहां से लिया जा सके शामली के कहराना में एक मकार में सिलिंडर में माग लगने से अप्रतफने मचके सूशना पर पहुंचे पुलिस और थार प्रिकेट की टीम में मौके पर पहुंचकर आगपर काबू पाया जिस बचे से बड़ा हाथसा होने से बच गया नौईडा फेस्टू शेत्र के सीफ फेंस्थित एक स्पोर्ट कमपनी में भीशन आग लगई और बताया जा रहा है कि शॉर्ट सर्किट के कारण याग लगी है जिसे कमपनी की छट पर रखे हुए कपड़े और गत्ते दूदू करके जलने लगे आग लगने के बाद आसपास के बिल्डिंग्स खाली कराई गई मौके पर पहुँची फायर बिगेट की तीम गाड़ियों ने काफी मश्रक्त के बाद आग पर काबू पाया इसमें किसी के हताहत होने की खबर नहीं है और पर्शिमें उत्रप्रदेश के हर छोड़ी बड़े खबर अब सुपर फास संदास में आपको दिखाते हैं चलिए शुरुआत करते हैं बागपत कोटवाली शेतर में बाइक सवार्तीन बदमाशों ने घर में घुस कर एक युवक को गोली मार कर जखमी कर दिया इसके बाद हमलावर धमकी देते हुए फरार हो गए पुलिस हमलावरों को तलाश रही है वेटर नोइटर में ऑक्सिजिन इंजेक्शन के बाद प्लाजमा की काला बासारी का मामला सामिया 40,000 रुपर में जबर्वत मंदों को प्लाजमा बेचा जाता था और इसे दो लोगों को गिरफतार किया हातरस में अवेट शराब कारुबारियों के खिलाफ ऑपरिशन प्रहार जारी है इसके तहट पिछले चार दिनों में 52 लोगों को गिरफतार किया है साथी 628 लीटर अवेट देशी और अंग्रेजी शराब बरामत की गई है पिरोजब आवे नशे में धूत व्यक्ति को छेडखानी करना महगा पड़ गया लोगों ने शक्स की जम कर पिटाई की साथी इसका वीडियो बनाया जो कि अब वारल हो रहा है अम रोह में चोरों ने घर के बाहर खड़ी बाई चोरी कर दो चोरी की घटना सीसी टीवी में खैद दो घटना धाना हसनपुर के महला हूली चौक का है रामपुर में बेटे ने धारदार हतियार से पिता की हत्या कर दी परजनों के मताबिक मृतक शराब का आदी था जिसके चक्कर में उसने काफी जमीन बेच दी थी और अब इस बात से नाराज बेटे ने घटना को अंजार दिया पुरादाबाद में एक वीडियो बारल हो रहा है जिसमें शराब दुकान के मालिक का नाबालिक बेटा लोगों को शराब बीच रहा है सुचना की बाद पोलिस ने मौकी बर पहुंचकर पूस्राच की बाल सनरक्षन आयो के अध्यक्षने जाच के आदिश दिया पुरादाबाद में पहाड़ी से भारी मलबा आने से भंडारंड और राशन गोदाम समेथ स्टाफ रूम को नुकसान पहुंचा भवाली से अल्मोडा जाने वाले मार्ग में भी कई जगा सड़क पर मलबा आने से यातायाद प्रभावित हो गया हाला कि प्रशासन मार्ग खोलने में जुटा है बुद्वार देर शाम को बड़सात और तेज आवाज के साथ पहाडी से मलबा कैंची धाम परिसर में आगया कैंची धाम वो जगह है जहां पर मार्क जकरबर्ग सीब जॉब्स जैसे बड़ी बड़ी हस्तियां पहुंचे और वो जो कुछ भी आज है वो इस बात के क्रेडिट देते हैं कि यह सब जो कुछ है वो यहीं से आशिवाद उनको मिला है वो तब है और उसी धाम में भंडारे का जो समान था जो स्टोर रूम था उसको भी बड़ा नुक्सान पहुंचा है और यह सडक है में सडक है जो आगे कई जगहों को जोडती है पुरके पूरा कुमाउ मंडल को जोडती है वो पूर तहकशतिक रस्त है देखे सडक पर कितना मलवा आया है कितने बोल्डर ये वो तस्वीरें ये तस्वीरें आप देखें ये मीन रोड़ें देखें कहीं पर रोड नजर आ रहे आपको कहीं पर बड़े पत्थर बैख रहा हैं बादल फटने के वज़ा से बड़ी तबाई हुई है और उसके बाद केंची धाम के साथ में जो छूटी सी नदी है उस का विक्राल रूप आप देखेंगे तो देखकर डर जाएंगे वहाँ पर मौजूद लोगों ने उस वेग को देखा जो आज से पहले कभी नहीं दिखा वो नदी विक्राल रूप धारन के हुए थी ये सब हुआ बादल फटने की बज़र से बादल जब फटता है तो एक ह जगह पर बहुत पानी गिरता है और उसकी बज़र से तवाई होती है और ये मंज़र पहली बार इस से में लोगों ने देखा और कैची धाम प्रसित धाम है देश ही नहीं विदेशों से लोग आते हैं यहाँ पर बड़ी आस्ता है लोगों के इस जगह से और ये तस्वीर आप देखे कैची धाम की हैं यही कैची धाम का जो एक हिसा है अब देखिए कि ये बादल पटने के बाद का मंज़र है कि मलवा और पाने थमा ही नहीं कमल जगाती हमारे समवादा था इस वक्त हमारे साथ जुड़ गये हैं और इस वक्त वह ही पर मौझूद है कमल अभी क्या हालात क्या है क्या मार्ग जो बन था वो खोल दिया गया है नुकसान कितना हुआ है यह आप दर्शकों को बताएं जी रजीव मैं सबसे पहले तो आपको यह बता दू कि एबीपी गंगा की जो टीम है वो एक्स्क्लूजबली मंदिर पे चार नदे नाले क्रॉस करके गई है बहुत विशम परिस्तितियों में हम लोग वहां पहुंचे और वहां का विडियो बिना करके अपने दर्शकों को पहुंचाया मंदिर के हलात मंदिर परिस्तियों जहां भगवानों की मूर्तियां स्थापित हैं वहां तो बहुत सेब था लेकिन जो भंडारन हैं जो भोजन ग्रह हैं उनको थोड़ा नुकसान हुआ है साथ में स्टाफ रूम को हुआ है और एक सबसे बड़ी बात वहां कार मौजूद थी जिसको मलवा दबा सकता था लेकिन मलवे के थोड़ा धीरे आने की वज़े से उस कार को भी वहां से हटा लिया गया तो ऐसे अगर हम दूसरे मायनों में से देखें तो भगवान ने वहां महराज ने ऐसी लीला करी है कि उसको पूरा सेफ रखा है सुरक् मंदर रूप में नहीं आई कल यह इतनी बड़ी आपदा थी उसमें चारों तरफ से पानी आया और मंदर परिसर में मलवा घुसा है उसके बावजूद यहां कोई नुकसान नहीं हुआ इस मंदर के लिए पहले भी कहा जाता था कि यहां आस्था बढ़ते गई बढ़ते ग आप अगे बढ़ते हैं उत्राखंड की खफ़े सुपरफास अंदाज में परिए पानी में तरने के बावजूद वहां सारे भुए तले और सारे भक्तों तक पहुंचे थे तो राजी इस मंदर के बारे में तो पहले से ही सारे लोग इतनी ज्यादा रखते थे आज इस अच्छी बात है कि जानमाल का नुक्सा नहीं हुआ बहुत शुक्रिया आपका कमल इस तमाम जानकारे के लिए और आगे बढ़ते हैं उत्राखंड की खफ़े सुपरफास अंदाज में परिखाते हैं चली शुरुआत करते हैं आपधा प्रभाविश्यत देव प्रयाग में सीम टीरत सिंग रावत ने रिक्षन किया ग्राउंड जीरो पर जाकर प्रभावित लोगों की मदद के निर्देश दिये मंत्री विधायक और अधिकारी भी मौजूद रहे कुविट काल में पूर्व सीम त्रवेंद सिंग रावत और गापिनेट मंद्री गणेश जोशी के समर्थम में आये हरक सिंग रावत निका कि कुविट काल में ना करे राजने थी पिछले समय में जरूर हुई चूक और सरकार में कोरोना को कर दिया था नसरन्दा वड़कोट में मुसलाधार बारिश ते बदला मौसम यमुना घातीक में उचाई और निचले शेत्रों में हुई मुसलाधार बारिश बारिश ने बढ़ाई किसादों की उसीमा पागेश्व में लगातर हो रही बारिश और ओला विर्शिस से किसानों की बड़ी परेशानी तीस बारिश से उचाई बाले इलाकों में ओलू से सबसे जब नुकसान गेहू अखरोट आडू की फसल चौप उत्तरकाशी में दुपहरबाद जबरदस्ट बारिश गंगोत्री से लेकर उत्तरकाशी उचाई और निचले शेत्रों में मुस्लाधार बारिश बारिश ते आम जंजीवर प्रभावित किसानों की बड़ी मुसीबत सेब के पेड़ों को हो रहा है नुकसान कई जगों पर य अचानक बारिश और ओलव रिशे से तापमान में किरामत आई है खबर रुद्र प्रयाग से है जहां तोनेटा में बिना रजिस्ट्रेशन के 130 वैक्सीन की डोज लगा दी गई इसके बाद यहां गामा खड़ा हो गया स्वास्त विभाग के आकड़ों में कुल 90 डोज दी गई आपको बता दे कि रुद्र प्रयाग में 18 साल से जादा उम्र वालों के लिए भी वैक्सीनेशन शुरू हो गया है लेकिर रुद्र प्रयाग जिले में कई जगों पर स्वास्त विभाग की भारी लापर वाही देखने को मिल रही है तो नेटा में स्वास्त विभाग ने बिना रजिस्ट्रेशन और बिना स्लॉट बुक किये ही 130 लोगों को वैक्सिनेज कर दिया जबकि जिन लोगों का रजिस्ट्रेशन हुआ था उन्हें वैक्सीन नहीं लगी दूसरी और कोरोना संक्रमन की कारण एक ही परिवार के दो व्यक्तियों की मौत के बाद स्वास्त विभाग ने परिवार के अन्य सदस्यों का कोरोना सैंपल नहीं लिया जिस कारण उन्हें भी डर सता रहा है परिवार के अन्य सदस्यों सोशल मीडिया के माध्यम से स्वास्त मेंकमे से सैंपल लिये जाने की गोहर लगा रहे हैं मैं आखल स्लोट बुक कराया था इतुनेटा यहां रुद्धियाग में और फिर जब हम यहां हमें 11 बजे से एक वरे तक की टाइमिंग दी गई थी उस समय पर आप यहां के वेक्सिनेशन करवा दीजिए हम यहां ग्यारा बज़े आए हम जैसे हम यहां आए हम इननले बता है कि वेक्षिन खतम हो चुकी है और मेरा जो टाइम स्लोट हुआ था ग क्या करेंगे हैं उसके अंदर लोगों को अलाउट नहीं है संभवता इस प्रकार की अधी कोई शिकायत है तो करेंगे हैं उनको बता दिया गया था कि इस प्रकार का विदाउट अलाउट्मन्ट संभव नहीं हो पाएगा रोड़के में कोविड कर फ्यू गाइडलाइन्स को लेकर पुलिस प्रशासन अक्शन बोड में नज़र आ रहा है रोड़के में पुलिस ने बेबज़ा सब्कों पर घूमने वालों के खलाप सक्ति की कोविट के नियमों का पार्ण न करने वालों के चालान काटे चालान काटकर कारवाई करते होगा उनको समझाया गया और S.P. देहात का कहना है कि जो भी कोविट गाइडलाइन का उलंखन करेगा उस पर सकत कारवाई की जाएगा देखें इसमें हम लोग लगातर कारवाई कर रहे हैं कल भी हम लोगों के द्वारा एक अठासी के चलान किये गए थे और अगर इस तरीके की कोई बात संग्यान में आ रही है और हमारे द्वारा पाया जा रहा है तो हम उसके खिलाब पज़ो भी बैधने करवाई दूस करने कि लिए लगातार हम लोग भी प्रयास करते हैं करोना करफ्यू का पालन करने के लिए kamṣipur पुलिस को अब सक्ती करने पड़ रही है, कोरोना के प्रतील लोगों में जाग्रूपता इसके लिए काशेपूर पुलिस ने का इस खानों पर फ्लैग मार्च किया और लोगों को सचेत किया बिना वज़े सड़कों पर घूम रहे लोगों की खबर लेने के अलावा बिना मास्क बाहर निकलने वालों के भी चालान काटे गए अधर्वाल साथ हमारे खाने की पुलिस है चोकी की पुलिस है त्राफिक रहे है और प्यार भी उन सके दोरा जो इसमें बाट स्पेट किया गया है